दोस्तों, आयुर्वेद में अलग अलग औषधियों के साथ काली मिर्च को खाने के फायदों के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से बताया गया है। आज मैं आपको आयुर्वेद के हिसाब से काली मिर्च के फायदों के बारे में, साथ ही इसे सेवन करने का सही तरीका क्या है और इसे कितनी मात्रा में सेवन कर सकते हैं, इन सब के बारे में विस्तार से बताने वाला हूं। साथ ही इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि काली मिर्च का सेवन किन्हें नहीं करना चाहिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपके दांतों में दर्द की प्रॉब्लम है, कैविटी की प्रॉब्लम है, तो आप इसके लिए काली मिर्च के पाउडर को टूथपेस्ट के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ तक कि काली मिर्च से बनाया हुआ तेल भी आप दर्द वाले दांतों पर लगा सकते हो। आप इस तेल को आप घर पर ही बना सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, 10 ग्राम की मात्रा में काली मिर्च को हल्का सा कूट लीजिए और 30 एम एल तिल के तेल के साथ मिक्स करके इसे गर्म कर लेना है। इसे लगभग 4 से 5 मिनट तक मध्यम आंच में गर्म कीजिए और फिर इस तेल को ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो छान कर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो जिस भी दांत में दर्द है तो उस दर्द वाली जगह पर कॉटन के सहायता से इस तेल को उस जगह पर रख दीजिए। दर्द में आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। इसके अलावा दांतों में कीड़े लग गए हैं, कैविटी हो गई है तो कीड़े भी निकल जाएंगे। साथ ही दोस्तों, इसके अगले फायदे की बात की जाए तो यह डाइजेशन को इंप्रूव करती है, यह जठराग्नि को तेज करने में हेल्प करती है। तो जिन लोगों को भूख कम लगती हो, खाने का मन नहीं करता, वे लोग काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, आधा चम्मच घी लेना है और उसमें 3 से 4 चुटकी काली मिर्च का पाउडर मिला लेना है। यहाँ पर भी आपको काली मिर्च का पाउडर बाजार से खरीदा हुआ लेकर नहीं आना है। आप घर पर ही काली मिर्च लीजिए और उसे किसी हमाम दस्ते से कूट लीजिए। आपको मिक्सी की सहायता से इसका पाउडर नहीं बनाना है। आप किसी द्वारा इसे कूट कर शहद के साथ मिलाइए और खाना खाने के आधे घंटे पहले इसे चाट लें और उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना पानी पी लें। इससे आपकी भूख भी बढ़ेगी और खाने के प्रति रुचि पैदा होगी। इसके अलावा जिनका खाना अच्छे से नहीं पचता, पेट में गैस, एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, पेट फुला फुला सा महसूस होता है, तो वे लोग खाना खाने के बाद इसका सेवन कर सकते हैं। खाना खाने के बाद छाछ में मिलाकर भी इसका सेवन किया जा सकता है। इसके लिए क्या करना है, एक गिलास छाछ लेना है, उसमें 3 से 4 काली मिर्च का पाउडर बनाकर इसे कूटकर इस छाछ में मिला देना है और इसमें डालना है आधी छोटी चम्मच यानी स्वाद अनुसार काला नमक। इसे घोलकर पी लीजिए। इससे पेट में गैस, एसिडिटी के प्रॉब्लम से तुरंत आराम मिलता है और खाना भी अच्छे से पचता है। इसके अलावा जिनके पेट में अक्सर दर्द रहता है, पेट में कीड़े हो गए हैं, उनके लिए भी ये काली मिर्च बहुत फायदा करती है। इसके लिए थोड़ा सा भुना हुआ हींग ले लें और उसके साथ थोड़ी सी काली मिर्च के पाउडर को मिलाकर सेवन करें। इससे पेट के दर्द में तुरंत आराम मिलता है। आप इस तरह जब भी पेट में दर्द हो तो जरूर लेकर देखें। 3 से 4 काली मिर्च को भुने हुए हींग के साथ लीजिए, इससे दर्द में आपको तुरंत आराम मिलेगा।
इसके अलावा जो लोग सर्दी जुकाम से जूझ रहे हैं, छाती में बलगम जम गया है, जिनके छाती में कफ जमा है और वो निकलता नहीं है, बार बार खांसी आ रही हो या फिर जिनके सिर में दर्द रहता है, भारीपन महसूस होता है, तो ऐसे लोग काली मिर्च के पाउडर को दो से चार चुटकी की मात्रा में शहद के साथ सेवन कर सकते हैं। इससे बहुत जल्दी फायदा मिलेगा, क्योंकि शहद कफ को पतला करने वाला है और ये जो काली मिर्च है वो कफ को शरीर से बाहर करने वाली है। अगर आपको एक बार में फायदा नहीं मिलता हो तो दिन में दो से तीन बार इसे जरूर लें और इसे लेने के आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। इसके अलावा जिनको सूखी खांसी रहती है, गला बैठा हुआ रहता है, आवाज ठीक से नहीं निकलती, बात करने में परेशानी होती है, तो ऐसे लोग दो चुटकी काली मिर्च पाउडर को एक चम्मच शुद्ध देशी घी के साथ सेवन कर सकते हैं और ऊपर से एक कप हल्का गुनगुना पानी पी लें। इससे आपको इन सारी प्रॉब्लम से आराम मिलने लगेगा। कितना भी पुराना सूखी खांसी हो, दिन में दो से तीन बार ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा जो लोग अस्थमा के मरीज हैं या फिर जिनको बार बार बुखार आता हो, वे लोग भी काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। दो चुटकी काली मिर्च के पाउडर को उसमें एक चम्मच तुलसी का रस और एक चम्मच शहद, इन सभी को मिलाकर आप इसे ले सकते हैं। इससे पुराने बुखार में भी फायदा मिलता है और इसे लेने से बुखार जल्दी उतर जाता है। अगले फायदे की बात की जाए तो जिन महिलाओं को पीरियड्स के दौरान स्राव ठीक से नहीं आता या पीरियड्स में अनियमितता रहती है, तो वे लोग काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। आप काली मिर्च को शहद के साथ लीजिए। इसके अलावा स्किन से रिलेटेड बीमारियों में या फिर शरीर में कफ दोष बढ़ने से त्वचा संबंधित रोग हो गए हैं, तो ऐसी स्थिति में भी काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। तो चलिए ये तो हो गया दोस्तों काली मिर्च के बेमिसाल फायदे। आइए जानते हैं कि सावधानियां इसमें क्या रखनी है। जिनके शरीर में वात और कफ दोष बढ़ा हुआ है, वे लोग काली मिर्च का सेवन बेफिक्र होकर कर सकते हैं। लेकिन जो लोग पित्त प्रकृति के हैं, यानी कि शरीर में पित्त दोष बढ़ा हुआ है, जिनके शरीर में जलन या फिर पसीना बहुत ज्यादा आता है या आंतों में घाव हो गया है, गैस्ट्रिक अल्सर की प्रॉब्लम हो गई है, तो उनको काली मिर्च का सेवन नहीं करना है। नाक से खून निकलता है, पेशाब करते समय बहुत जलन होती है, पाइल्स की प्रॉब्लम है और वहां से खून निकलता हो, तो उन्हें भी काली मिर्च नहीं खानी। महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान काली मिर्च नहीं खाना है। तो दोस्तों ये है काली मिर्च के बेहतरीन फायदे। वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट्स कर बताइए और जरूर इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कीजिए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।